गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे मालूम है कि आपका एग्जाम है और जो है वो दिल की धड़कन ऊपर सुनाई पड़ रही है, धक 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 कि क्या होगा, कैसा पेपर रहेगा, क्या मैं कर पाऊंगा। सब अच्छा होगा, चिंता मत कीजिए। आपने बहुत मेहनत की है, साल भर अच्छे से पढ़ा है आपने। और जो Biomentors के कमांडोज हैं, जो Target batch में थे, FOCUS BATCH में थे और भी कई बैचेस के अंदर थे, उन सब ने मेहनत की है। हम लोगों ने Target batch के अंदर, FOCUS BATCH के अंदर जो है वो हजारों क्वेश्चंस को लगाया हुआ है। अकेले बायोलॉजी में हमने जो है पंद्रह हजार से अधिक क्वेश्चन लगाए हुए हैं। फिजिक्स और केमिस्ट्री को आप ऐड कर लोगे तो आपने बीस पच्चीस हजार से ऊपर बीस पच्चीस हजार से ऊपर क्वेश्चन आप लोगों ने लगाए हुए हैं और हमको कोई नहीं हरा सकता है। हमने इतने क्वेश्चंस लगाए हुए हैं, एक एक कॉन्सेप्ट को हमने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। अब जरूरत इतनी सी है कि हम क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ें। हमने साल भर कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ा, समझा, एम सी क्यू लगाए हमने। अभी घबराकर क्वेश्चन में गलती नहीं करना है, सिली मिस्टेक को हमें अवॉइड करना है। हर साल बच्चे पांच या छह क्वेश्चन जो है वो सिली मिस्टेक से गलत करते हैं बेटा, तो वो नहीं करना, ठीक है ना। बाकी हम सब की शुभकामनाएं आपके साथ में हैं। और जब आप एग्जाम में पेपर लगाओगे ना, स्पेशली बायोलॉजी वाला पोर्शन लगाओगे, तो आपके दिमाग के किसी कोने में मैं प्रेजेंट रहूंगा और आपको बताऊंगा इसका लगा दे सी, इसका लगा दे बेटा बी आंसर, इसका लगा दे ए, मतलब एक लगा दे आंसर, दो लगा दे, ए बी सी डी नहीं होता, वन टू थ्री फोर होता है, ठीक है। मैं बताऊंगा इसका ये आंसर है बेटा, इसका ये आंसर है, बस दिमाग में एक बार याद कर लेना, है ना। दिमाग के किसी कोने में छिपकर बैठा रहूंगा और तुम सबको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं कि आप अच्छा करो बेटा, ऑल the best, बढ़िया करके आओ बेटा आप, ठीक है। और एग्जाम में फोड़ दो आप और आपकी अच्छी रैंक आए। देखो है ना, जो हमने करना था साल भर वो हमने किया। अब है घड़ी कि अब हम युद्ध भूमि में हैं और युद्ध भूमि में कमांडो का एक ही कर्तव्य होता है, ना जीत में ना हार में, मेरा यकीन सिर्फ प्रहार में। मतलब मैं जब युद्ध भूमि में उतरा हूं तो मैं जीतूंगा, पूरी कोशिश करूंगा मैं जीतने के लिए। चलिए बेटा, आप सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएं, आप बढ़िया करेंगे, all the best.
Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. NEET की एग्जाम आपके दरवाजे पर दस्तक दे चुकी है। जस्ट कुछ ही समय बाद NEET का पेपर आपके आंखों के सामने होगा। अभी बिल्कुल ऐसा लग रहा होगा पेट में गुड़गुड़ सी हो रही होगी, धड़कनें तेज चलने लगी होंगी, बहुत कुछ अजीब सा लग रहा होगा। ऐसा लग रहा होगा कि सर भूलते जा रहे हैं, सर कुछ याद नहीं आ रहा है, पता नहीं सर मेरा क्या होगा। मैं एक ही बात कहता हूं, किस्मत उन्हीं का साथ देती है जो मेहनत करते हैं। तो घबराना नहीं है। याद रखना, यदि आपने साल भर ईमानदारी से मेहनत करी है, आपने डेडिकेटेड होकर यदि इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करी है, तो पूरी कायनात लग जाएगी आपको सफलता हासिल करवाने में। हमारा सभी Biomentors की टीम का आप लोगों के लिए हम लोग दुआ कर रहे हैं कि आप अपना बेस्ट दें और उस बेस्ट का रिजल्ट आप सभी को बेस्ट फॉर्म में ही मिले। उम्मीद करते हैं ये एग्जाम आप फोड़ के आएंगे। You are the commando, dedicated Biomentors commando, और कमांडो कभी हार नहीं मानता। याद रखना, पॉजिटिव होके जाना है एग्जाम के लिए। जो भी ड्रेस कोड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, जो आपके एडमिट कार्ड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, वो सारी इंफॉर्मेशन आपके पास में होनी चाहिए। प्रिंट आउट, ड्रेस कोड को फॉलो करते हुए जो टाइमिंग बोला गया है उस टाइम पर एग्जाम हॉल में पहुंच जाना है और अपने माता पिता का, ईश्वर का आशीर्वाद लेके जाइए, सब अच्छा ही होगा। और ध्यान रखें, एग्जाम में बिल्कुल भी आ, क्या बोलते हैं, सुपरवाइजर से बहस नहीं करनी है, सिर्फ अपना काम करना है, अपने पेपर पर फोकस करना है। कोई भी ऐसी हरकतें ना करें जिससे कि आपका एग्जाम बिगड़े। बहुत चीजें होती हैं, सावधानी रहती है, बस बिल्कुल ध्यान रखना है। मतलब आपको ज्यादा ज्यादा सोचोगे, ज्यादा टेंशन लोगे ना तो पेपर बिगड़ता है। बिल्कुल कूल जाइए, शांत जाइए। आपने यदि पढ़ा है, याद रखिए दिमाग चैलेंजेस को एक्सेप्ट करता है। यदि आपको ऐसे याद नहीं आ रहा होगा, लेकिन जब क्वेश्चन जब आपके सामने होगा ना, डेफिनेटली आपको उस क्वेश्चन का आंसर अपने आप आएगा। बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है, है ना। और सब अच्छा ही होने वाला है। हम मिलने वाले हैं फेलिसिटेशन सेरेमनी में, ये मेरा वादा है आप लोगों से। हम बिल्कुल डेफिनेटली मिलने वाले हैं फेलिसिटेशन सेरेमनी में। तैयारी शुरू कर दीजिए, बस एग्जाम दे के आना है और उसके बाद बिल्कुल ये हंसते हुए और खुश चेहरे के साथ में आपको मुझे खबर देनी है कि सर मेरा पेपर बहुत अच्छा गया है और मेरे seven twenty out of seven twenty बन रहे हैं, मेरे सेवन हंड्रेड टेन बन रहे हैं सर, मेरे सेवन हंड्रेड फाइव बन रहे हैं, मेरे सेवन हंड्रेड बन रहे हैं। ये आपको बोलना है, है ना। तो करिए अपने आप से वादा कि इस एग्जाम को फोड़ के आना है। So wish you all the best for your NEET exam, wish you all the best.
Biomentors commandos, best commandos, दुनिया के सबसे अच्छे कमांडोज, now get ready, एकदम तैयार हो जाइए। अब अब समय आया है जब आपको अपने अपने माता पिता के और अपने गुरुजनों के सपनों को पूरा करना है। तो बिल्कुल न चिंता करना है, न घबराना है, न किसी बात का टेंशन है, न कोई तनाव है, क्योंकि इतनी पढ़ाई की है, इतनी पढ़ाई की है कि कोई दिक्कत आपके रास्ते में नहीं आ सकती है।
केमिस्ट्री में सब कुछ आपको बनेगा, जो मैंने बताया है, जो मैंने करवाया है, वही सब कुछ आएगा। और यही खास बात है संजय सिंह की, जो बताया है, जो करवाया है, वो सब कुछ आएगा, आपको सब कुछ बनेगा। पेपर में ऐसा कुछ नहीं लगेगा कि ये चीज़ हमें नहीं आ रही है। केवल एक बात का ध्यान रखना है बच्चों, थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट का जरूर ध्यान रखिएगा, है ना। टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखिएगा, क्योंकि पिछले दो साल के ट्रेंड को देखते हुए मैं ये बात कह पा रहा हूं कि आजकल पेपर थोड़ा लेंदी होने लगा है, टफ नहीं रहता है, लेंदी होने लगा है। तो जब पेपर थोड़ा लेंदी है तो टाइम थोड़ा फास्ट करना है, मतलब हमको अपनी स्पीड को थोड़ा मेंटेन रखना है। ऐसा ना हो कि आप किसी पोर्शन में उलझ जाएं और बहुत सारा टाइम आपका वहां पे कंज्यूम हो जाए। तो केवल और केवल ये ध्यान रखना है कि खुशी खुशी सेंटर पे जाना है, सब कुछ एकदम फाइनली अच्छे से अटेम्प्ट करना है, किसी बात की कोई चिंता नहीं करना है, हम आपके साथ हैं। आप जब क्लासरूम में होंगे तो आप मान के चलिए कि हम ईश्वर के सामने होंगे और प्रार्थना कर रहे होंगे आपके लिए, और आप अच्छा करके आएंगे। मैंने पहले ही कहा कि बेस्ट कमांडोज हैं बायोमेंटर्स के कमांडोज, उनको किसी बात की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। और हंड्रेड परसेंट इस बार मैं उम्मीद करता हूं कि अंडर हंड्रेड रैंक में भी बहुत सारे बायोमेंटर्स कमांडोज इस बार रहने वाले हैं। और मैं तो हमेशा ही पॉजिटिव रहता हूं अपने कमांडोज के साथ, ताकि उनको भी कोई नेगेटिविटी दूर दूर तक टच ना कर पाए। तो जाइए, अच्छे से अच्छा करिए, टाइम का शुरू से ध्यान रखिएगा। अगर पेपर लेंदी दिख रहा है तो स्पीड पर ध्यान रखना है और निश्चित रूप से सफलता आपको मिलेगी, क्योंकि जितना हम लोगों ने परिश्रम किया है वो सफलता मिलने से कहीं ज़्यादा परिश्रम किया है, इसलिए निश्चिंत रहिए, सफलता आपको बिल्कुल मिलेगी। तो मिलते हैं पाँच तारीख को शाम को छः बजे के आसपास, जिससे कि जिस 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 समय आप ये बताएंगे कि अब पेपर कैसा हुआ है, हंड्रेड परसेंट केमिस्ट्री वही आया जो हम लोगों ने पढ़ाया है, जो डी पी एस और क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड है, तो हमें भी बहुत प्रसन्नता होती है। ठीक है बच्चों, तो पाँच तारीख को शाम को छः बजे के आसपास जब भी रिपोर्टिंग लाइन खुलेगी तो आप ज़रूर बताइएगा कैसा रहा पेपर। और बिल्कुल किसी बात की चिंता नहीं करनी है, अच्छे से जाना है, अच्छे से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करके पूरा फोड़ कर आना है।
सो finally वो दिन आ गया जिसके लिए हम इतने दिनों और महीनों से मेहनत कर रहे थे। इस एग्जामिनेशन में सक्सेस के लिए आप लोगों ने इस जर्नी में चीज़ों को सीखा, समझा, बहुत सारे डी पी एस सॉल्व किए, बहुत सारे टेस्ट अटेम्प्ट किए और अपने आप को इस एग्जामिनेशन के लिए फुली प्रिपेयर किया है। अपने आप में कॉन्फिडेंस रखो, हम सभी हम सभी को फुल कॉन्फिडेंस है आप लोग बहुत अच्छा करेंगे, ठीक है। प्रेशर मत लेना, शांति से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना, कहीं कुछ प्रॉब्लम आए तो पैनिकली रिएक्ट मत करना, सीधे से आगे बढ़ के क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाना। और वेरी ऑनेस्टली आप लोग फुल्ली प्रिपेयर्ड हो, आप लोग बहुत अच्छा करोगे। Lots of blessings and best wishes. Take care.
So commandos, अब वो वक्त आ चुका है जहाँ पर हम अब उस मकाम पर पहुँच चुके हैं जहाँ पर ये जो चीज़ है ना, ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है तुम्हारी लाइफ में। और वो जो चीज़ है अब थोड़ी गुदगुदी सी हो रही होगी तुम्हें कि भाई यहाँ पर एग्ज़ाम आ चुका है, अब हमें कोई भी कमी जो है वो छोड़नी नहीं है। जितनी भी एग्ज़ाम की तैयारी हम लोगों ने अभी तक करी है उसमें हमको बहुत अच्छे से करना है, और जितनी भी ईमानदारी से अभी हमने करी है वो चीज़ ही रिफ्लेक्ट होने वाली है, और उसमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो भी चीज़ हम कर सकते थे, जो भी हम लोग हमारी कमियों में सुधार कर सकते थे, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने करी है। पूरे साल भर हम कितनी बार ऐसा हुआ कि हमारे लो फेसेस आए, कितनी बार ऐसा हुआ हमारे हाई फेसेस आए, वो सारे ऊपर नीचे चढ़ाव में हम लोगों ने जो भी पूरे साल की प्रिपरेशन के दौरान जो भी सीखा है उन सारी चीज़ों को अब जो है वो एकत्रित करने का समय आ चुका है। और तुम्हें बिल्कुल जो है ना नींद अच्छे से लेनी है, है ना, जाने से पहले अपना माइंड को एकदम सही स्टेबल रखना है, ताकि जो नेगेटिव्स होते हैं या छोटी छोटी गलतियां होती हैं कि भाई गोले गलत भर गए या कुछ भी, तो इस टाइप की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इस चीज़ का ही बस ध्यान रखना है। बाकी मुझे और पूरी टीम को पूरा विश्वास है हमारे कमांडोज़ पर कि वो बहुत ही अच्छा करने वाले हैं, तो उसमें आ, कोई दो राहें है ही नहीं, क्योंकि बायोमेंटर्स भी अपनी ऑनेस्टी के साथ लगा हुआ है और बायोमेंटर्स के कमांडोज भी पूरी ऑनेस्टी के साथ लगे हुए थे साल भर से। तो I hope कि ये चीज़ जो है ये कन्वर्ट हो और बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, ये मुझे पूरा विश्वास है। और irrespective of the result, Biomentors is always going to be proud of you, है ना। बायोमेंटर्स को तुम पर पूरा गर्व है, अपने कमांडोज पर, हर एक कमांडो पर पूरा गर्व है। तो तुम्हें बिल्कुल किसी भी तरीके से जो है घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने पूरी ट्रेनिंग के दौरान इतना तैयार किया है खुद को कि हम किसी भी टाइप के लेवल ऑफ एग्ज़ाम हो जाए, कैसा भी एग्ज़ाम हो जाए, कुछ भी हो जाए, टफ आए, ईजी आए, लेंदी आए, जल्दी वाला आ जाए, तो हमें किसी भी प्रकार से जो है स्थिर रहना है, है ना, मतलब डगमग डगमग नहीं होना है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ जो है तुम बढ़िया करोगे, तो ठीक है। तो सब माँ बाप का आशीर्वाद लेकर के, जो भी तुम्हारे फ्रेंड्स हैं उनकी विशेस को लेकर के, जो तुम्हारे सिबलिंग्स हैं, तुम्हारे फ्रेंड्स, जो भी जिन्होंने भी जिन भी लोगों ने तुम पर भरोसा किया है, उन सब की विशेस के साथ तुमको जाना है और फोड़ के आना है, ठीक है। तो all the best and Bye bye, keep the josh high, take care,
Hello बच्चों, NEET two zero two four के लिए आपको बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक। बहुत बड़ा एग्जाम देने जा रहे हो आप। अपना मानसिक संतुलन आप बनाए रखिएगा, टाइम मैनेजमेंट पे विशेष ध्यान दीजिएगा। मेरी दिली शुभकामनाएं आपके साथ हैं। जाइए और एम बी बी एस की एक सीट रिजर्व करके आइए अपने लिए। Once again very very best of luck,
आप सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएं, आप बढ़िया करेंगे, all the best.
Wish you all the best.
Lots of blessings and best wishes.
all the best.
very very best of luck.